कुछ दोष का मतलब होता है मंगल टू मंगल वाली रेखा जो आता है, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं सीमंस लाइन टाइप कहते हैं, वैसा। यदि दोनों रेखाएँ काले रंग की हों तो निश्चय रूप से का, काल पुरुष एवं केतु के रूप में प्रकट हो जाते हैं। यदि इन दोनों रेखाओं के मध्य स्थल पर बहुत सारी पतली रेखाएँ हों तो जातक की कुंडली में निश्चय ही कुछ दोष स्पष्ट रूप से देखा जाता है। राहु केतु इत्यादि पाप ग्रह की भी कुछ दोष में वृद्धि कर देते हैं। कैसे होता है कुछ दोष का इफेक्ट? ये जो है मैं यहाँ पर ड्रॉ करके बताता हूँ। सबसे पहले जीवन रेखा, इसमें होता यह है कि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा एक समान एक लाइन पे होती है, स्ट्रेट ऐसे, मतलब एक इंटरनल मंगल अंदरूनी मंगल से बाह्य मंगल के बीच में सीधा सीधा एक कनेक्शन, ठीक है, मंगल टू मंगल। तो कुछ दोष नॉर्मली हम लोग जानते हैं कि मंगल मांगलिक दोष को ही कुछ दोष कहते हैं। और यहाँ पर अगर नीचे से रेखाएँ आके ऐसे नीचे की ओर, सॉरी मैं उल्टा ड्रॉ कर गया, नीचे की ओर ड्रॉ हो इस तरह से, इस तरह से नीचे की ओर निकलने वाली रेखाएँ हैं, तो ये अच्छे नहीं मानते। इससे क्या होता है, ये मानसिक चिंता को और बढ़ा देता है, ठीक है, डाउनवर्ड अगर दिखा हो। लेकिन नॉर्मली आपको हमेशा ऐसा हाथ जब भी दिखेगा, मतलब कि मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा कनेक्ट रहे, तो उस हाथ में भाग्य रेखा भी नहीं होता। बहुत कम ऐसे हाथों में दिखेगा भाग्य रेखा है। नॉर्मली सीमेंस लाइन में कोई भाग्य रेखा नहीं होती है। भारतीय मान्यताओं के अनुसार वैसे तो मंगल का मैदान हृदय रेखा एवं मस्तिष्क रेखा के मध्य का क्षेत्र कहलाता है। यह क्षेत्र दूषित होने पर कुंडली में मंगल दोष परिलक्षित होता है। यूनानी हस्तरेखा ग्रीक पामिस्ट्री में इस क्षेत्र को वृहत चतुष्कोणात्मक क्षेत्र कहा जाता है, परंतु यहाँ प्राचीन पांडुलिपियों के अनुसार यह क्षेत्र जीवन रेखा और मस्तिष्क रेखा के मध्य वाला क्षेत्र बतलाया गया है, जिस पर हस्तरेखा शास्त्रियों के विस्तार विस्तार से खोज करनी चाहिए, मतलब कि इस एरिया को ज्यादा अच्छे से समझना चाहिए। भारतीय विद्वानों ने मस्तिष्क रेखा के ऊपर वाला आधा भाग राहु एवं एवं नीचे वाला भाग केतु को माना है। ऊर्ध्व व निम्न मंगल पर रेखाओं का जाल भी कुंडली में कुछ दोष को बताता है, जैसे इस हाथ में जो मैंने ड्रॉ किया है।
सीमेंस लाइन, सीमेंस लाइन का बहुत सीधा सीधा कनेक्शन ये बनता है। अगर आपको किसी के हाथ में ये वाला सीमेंस लाइन एक लाइन दिख रहा हो और साथ में सिर्फ जीवन रेखा दिख रहा हो, ठीक है, नॉर्मली जीवन कई हाथों में जीवन रेखा भी नहीं होती है, ओनली सिर्फ सीमेंस लाइन होता है। सीमेंस लाइन का अर्थ ये होता है कि हृदय रेखा इधर से निकली है और वो मस्तिष्क रेखा इधर से जो निकल रही है उसके साथ जुड़ गई है। हृदय और मस्तिष्क मतलब दिमाग और दिल दोनों एक ही रास्ते में। ऐसा व्यक्ति बहुत फोकस्ड होता है, बहुत ज्यादा फोकस्ड। आप किसी भी ऐसे इंसान को देखेंगे जो मांगलिक हो, ठीक है, जिसके लगन में चौथे में, सातवें, आठवें और बारहवें में, जिसमें सबसे ज्यादा लगन चौथा और सातवें में रहे, ऐसा व्यक्ति को आप देखेंगे बहुत फोकस्ड होता है, बहुत ज्यादा फोकस्ड। वो अपने लाइफ में अपने टारगेट को अपने आंख से ओझल नहीं होने देता। और इसी कारण से, इसी कारण से होता यह है कि अक्सर शादी के बाद अपने काम को, अपने प्रोफेशन को इतना ज्यादा वैल्यू देते हैं कि वो पर्सनल लाइफ को बिल्कुल भी वैल्यू नहीं देते और दिक्कत वहीं पर शुरू हो जाती है। ठीक है, जब पर्सनल लाइफ को वैल्यू नहीं मिलता तो अक्सर जो है डिवोर्स का केस बन जाता है। क्यों? क्योंकि ये इशू आता है। दूसरा, कई हाथों में इन, जिनके हाथ में ये वाला रहता है उनका कुछ दोष होने की वजह से दो तीन अफेयर टूट जाता है, मतलब दिल टूटना इसको कहते हैं, प्यार में धोखा हो जाता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मंगल इतना ज्यादा अग्रेसिव हो जाता है कि अगले, अगले के साथ उसका मेंटालिटी मैच नहीं हो पाता, या क्या कहता है, आप लोगों ने दो दिन कुछ दिन पहले शायद वो वाला वीडियो देखा कि नहीं देखा मुझे नहीं पता, एक लड़का एक लड़की को बहुत बेरहमी से मार रहा होता है, गांव का सीन है, ट्विटर में देखा होगा आप लोगों ने, बहुत गंदे तरीके से। लड़की कहती है मैं नहीं जाऊंगी, लड़का उसको भगा के ले जा रहा था, शायद लड़की रेडी भी हो गई थी लेकिन बाद में लड़की ने मना कर दिया, तो लड़के ने जो उसको मारा है बहुत गंदे तरीके से मारा है। तो ये देता है अग्रेसिवनेस, बहुत ज्यादा अग्रेशन दे देता है, जिस वजह से लाइफ पार्टनर के ऊपर इशू आता है। अब कभी भी किसी के भी हाथ में अगर आप सीमेंस लाइन देखते हैं, सबसे पहले उसको अलर्ट कीजिएगा कि उसको मांगलिक दोष है पहला, और दूसरा अपने धर्म पत्नी या अपने धर्म पति के साथ अच्छे से पेश आना, नहीं तो शादीशुदा जिंदगी खत्म।